बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की एक शॉर्ट सी वीडियो में हम देखेंगे कि अगर आप विंडोज़ 10 को लेटेस्ट वर्जन इंस्टॉल करते हैं तो इंस्टॉलेशन के बाद जैसे ही आप internet explorer को ओपन करेंगे तो internet explorer ओपन होने के बजाय वो रीडायरेक्ट हो जाएगा Microsoft Edge पे। अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं, अगर मैं internet explorer को ओपन कर रहा हूँ तो ये मुझे ऑटोमेटिकली शिफ्ट कर रहा है एज के ऊपर। इसकी रीज़न ये है कि माइक्रोसॉफ्ट जून 2022 में internet explorer को रिटायर करने जा रहा है और वो अभी से फोर्स कर रहा है कि आपकी जो वेबसाइट्स हैं जो आप internet explorer पे यूज़ करते थे वो आप एज पे यूज़ करो। तो इस इशू को रिज़ॉल्व करने के लिए हम Microsoft Edge को ओपन करेंगे और यहाँ पे राइट टॉप कॉर्नर पे थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे। इसका शॉर्टकट ऑल्ट एफ है और उसके बाद हम यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे और फिर अगेन लेफ़्ट साइड पे सेटिंग्स के नीचे डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र और यहाँ पे internet explorer कंपेटेबिलिटी के नीचे let Internet Explorer open sites in Microsoft Edge के आगे जो ड्रॉप एंड डाउन मेन्यू में जो बाय डिफ़ॉल्ट आता है वो ऑलवेज रिकमेंडेड है। इसको हम चेंज करके नेवर पे क्लिक करके again yes I am sure पे क्लिक करेंगे और Microsoft Edge को यहाँ से क्लोज़ करके अब हम दोबारा से ट्राई करेंगे internet explorer को ओपन करने के लिए। तो अगर अब हम internet explorer को ओपन करें तो वो ये हमें रीडायरेक्ट नहीं करेगा Microsoft Edge के ऊपर।